नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे रीतिकाल की परिस्थितियाँ। देखिए, कोई भी समय काल क्यों ना हो, उस पर उस काल की परिस्थितियाँ जैसे राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक या साहित्यिक, इन सभी परिस्थितियों का उस काल के साहित्य पर प्रभाव अवश्य पड़ता है। तो अगर किसी भी काल के साहित्य को जानना है तो उस समय की परिस्थितियाँ जानना अति आवश्यक हो जाता है। तो आज हम यहाँ पर रीतिकाल की परिस्थितियों को समझने और जानने का प्रयास करेंगे। देखिए, सबसे पहले है राजनीतिक परिस्थितियाँ, क्योंकि राजनीति संपूर्ण देश को, संपूर्ण समाज को प्रभावित करती है, तो सबसे पहले हमने ली है राजनीतिक परिस्थितियाँ। राजनीतिक दृष्टि से अगर देखें तो ये जो समय था, ये घोर निराशा और पतन का समय था। यानी रीतिकाल के समय में निराशा और पतन था कहाँ पर? राजनीति में, यानी राजनीति में शांति नहीं थी। देखिए, सबसे पहले मुगल बादशाह जो अकबर हैं, उनके मृत्यु के पश्चात या उनके शासन काल के बाद जो समय शुरू हुआ वो रीतिकाल का समय है। रीतिकाल में सबसे पहले जिस बादशाह का जिक्र हम यहाँ करेंगे वो है जहांगीर। अकबर की अगर बात करें तो अकबर के काल में जो हिंदू मुस्लिम एकता है वो काफ़ी बढ़ी। अकबर का साम्राज्य काफ़ी विशाल बना। क्यों? क्योंकि उनका उदारवादी दृष्टिकोण था, जो धर्म के प्रति समन्वय का भाव है या हिंदुओं के प्रति जो उनके मन में भाव थे, उसी के कारण उनके साम्राज्य का विस्तार हुआ। लेकिन अकबर की मृत्यु के पश्चात जब जहांगीर का शासनकाल आया तो उन्होंने अपने साम्राज्य विस्तार पर अधिक ध्यान नहीं दिया, बल्कि संगीत और कला के विकास पर ध्यान दिया। जहांगीर का जो मन है वो राजनीति में या राज्य के विस्तार में नहीं लगता था, बल्कि संगीत और कला की तरफ वो ज़्यादा झुकाव था उनका। इसीलिए इस काल में राज्य का विस्तार नहीं हुआ, लेकिन और संगीत और कला के क्षेत्र में काफ़ी विकास हुआ। जहांगीर के पश्चात शाहजहां का समय आता है। शाहजहां का जो काल है उसमें सुख, समृद्धि और शांति थी चारों ओर उनके शासन में, उनके राज्य में, यानी चारों ओर शांति का वातावरण था। जब शांति का वातावरण होगा तो क्या होगा? सबके नए नए विचारों का, मन में सबके नए नए विचार आएंगे और नए विचारों के विकास से कलात्मकता बढ़ेगी, यानी जो कला है, कलाएं हैं, साहित्य है, उसमें विकास होगा। और ये शाहजहां के काल काल में हुआ। इसका सबसे बड़ा जो उदाहरण है वो आप ताजमहल के रूप में देख सकते हैं। ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। तो ये उस काल का जो कला की, कलात्मक दृष्टि से अगर देखें तो ये सबसे बड़ा उदाहरण है कला के क्षेत्र में। उसके बाद अगर हम बात करें शाहजहां के पश्चात औरंगजेब का काल आया और औरंगजेब जो एक कट्टर प्रवृत्ति का व्यक्ति था, उन्होंने अपने बड़े भाई दारा का वध करवा दिया था और शासन पर स्वयं वो विराजमान हो गए थे, सत्ता में आ गए थे। इनका जो शासन काल था उसमें सबसे ज़्यादा इन्होंने साम्राज्य विस्तार पर ध्यान दिया, यानी अपने राज्य का विस्तार। और इसके साथ साथ वो धर्म के क्षेत्र में भी काफ़ी कट्टर रहे, यानी जो मुगल थे उनमें मुस्लिम धर्म को उन्होंने अपनाया, हिंदू धर्म के मंदिरों को नष्ट करना, लोगों को प्रताड़ित करना, ये इनकी नीति थी। इसीलिए इस काल में शांति नहीं थी। जो कला और संगीत है उसका पतन हो गया था और राजा के स्वयं के स्वभाव के कारण ही जो मुगल बादशाह औरंगज़ेब है, क्योंकि ये संदेही प्रवृत्ति के थे, शक्की स्वभाव के थे और किसी पर भी ये विश्वास नहीं करते थे, इसीलिए इन्होंने अपना सारा जो जीवन काल है वो युद्ध में ही बिता दिया। अपने राज्य को विस्तार करने में ये लगे रहे और युद्ध में, युद्ध के कारण इनका जो साम्राज्य है वो शांति में अपना समय व्यतीत नहीं कर पाए। इस तरह से देखिए, जब इनकी मृत्यु हुई तो कोई भी योग्य उत्तराधिकारी इन्हें नहीं मिला। किसको? मुगल सत्ता को। और इससे क्या हुआ कि जो मुगल सत्ता थी वो कमज़ोर हो गई और पतन की ओर अग्रसर हो गई। ऐसे समय में जब मुगलों का कोई अच्छा उत्तराधिकारी नहीं है जो मुगल सत्ता का विस्तार कर सके, ऐसे में जो बाहरी आक्रमणकारी थे जैसे नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली, इनके आक्रमणों से मुगल साम्राज्य पूर्ण रूप से पतन की ओर अग्रसर हो गया। इसके साथ साथ पंजाब में अगर देखें तो बंदा बैरागी, राजस्थान में देखें तो राजपूत थे और दक्षिण में मराठे, उन्हों, उनमें भी विद्रोह का भाव उत्पन्न हो गया था और वो भी उस समय विद्रोही प्रवृत्ति के हो गए थे। किसके प्रति? जो तत्कालीन सत्ता थी उसके प्रति। और अपने अपने जैसे पंजाब का अपना राज्य विस्तार प्रारंभ हो गया था, राजपूत अपना शासन बचाना चाहते थे और दक्षिण के जो मराठे थे वो अपना साम्राज्य स्थापित करना चाहते थे। तो इस तरह से चारों ओर अशांति का वातावरण था राजनीतिक क्षेत्र में। जब ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हुई तो जो अंग्रेज भारत में आ चुके थे उन्होंने क्या किया कि देखा कि सारे जो भारतीय शासक हैं ये आपस की लड़ाई में ही उलझे हुए हैं, यानी उनमें आपसी फूट है और उसका फायदा किसने उठाया? अंग्रेजों ने, और सत्ता का विस्तार प्रारंभ कर दिया। जो अंतिम मुगल सम्राट थे बहादुर शाह जफर, जो कि दिल्ली सल्तनत के शासक थे, उनको भी किसने हटाया था? अंग्रेजों ने ही वहाँ से हटाकर दिल्ली शासन पर स्वयं अधिकार कर लिया था। तो इस तरह से अंग्रेजों का जो साम्राज्य विस्तार है उसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या रहा? आपसी फूट। किसकी? जो भारतीय शासक थे। और जो शासक अपनी छोटी छोटी रियासतों में बचे भी हुए थे वो भी सुरा और सुंदरी में व्यस्त थे, यानी उन्हें अपने मनोरंजन से या अपनी जो विलास विलासिता थी उसमें, उनके स्वभाव में विलास प्रवृत्ति थी, उसी में रमे रहे। अपने राज्य को बचाने का उन्होंने कोई प्रयास नहीं किया और इसका फायदा किसने उठाया? अंग्रेजों ने उठाया और धीरे धीरे अंग्रेजों ने संपूर्ण भारत पर अपना अधिकार कर लिया। क्योंकि ये वो काल था जब अंग्रेज, क्योंकि हम कहाँ तक का करें, 1850 तक का काल कर रहे हैं, रीतिकाल का जो समय है, तो इसमें जो 1700 से लेकर 1850, तो इस काल में जो देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा विकास और विस्तार किसने किया? अंग्रेज़ों ने। क्यों? क्योंकि इन्होंने अपने जो साधन थे वो बढ़ा लिए थे और धीरे धीरे पूरे भारत पर अपना अधिकार कर लिया था। साधन क्या बढ़ा लिए थे? जैसे डाक तार व्यवस्था है, रेल व्यवस्था है, टेलीफोन की जो व्यवस्था थी वो भी अंग्रेज़ों की देन है। तो ये जो चीज़ें थी ये अंग्रेज़ों के कारण भारत में आई, लेकिन वो किसके लिए? अंग्रेज़ों की अपनी सुविधा के लिए ये सब चीज़ें आई। या फिर अंग्रेज़ों ने जैसे अठारहवीं शताब्दी में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की, यानी शिक्षा के क्षेत्र में विकास किया, लेकिन किसके लिए? अपनी सत्ता का विस्तार करने के लिए। यानी जिन जिन चीज़ों की इनको ज़रूरत थी और जो पहले भारत में नहीं थी वो चीज़ें अंग्रेज़ लेकर आए। किस लिए? ताकि भारत पर जल्दी से जल्दी अधिकार किया जा सके, भारत में जो जगह जगह विद्रोह हो रहे थे उन विद्रोह को रोका जा सके। इसी कारण अंग्रेज़ों ने इस समय की परिस्थितियों का अच्छा लाभ उठाया और राजनीति में अपनी सत्ता स्थापित कर ली। इसके बाद दूसरा जो हमारा पॉइंट बनता है वो है सामाजिक परिस्थितियाँ। देखिए, जब राजनीति में अराजकता होगी, अशांति होगी तो समाज भी अच्छे से नहीं चल पाएगा। वर्तमान में भी हम यही सब देख रहे हैं कि राजनीति उथल पुथल के कारण आज जो किसान है वो आंदोलन कर रहे हैं, ये वर्तमान समय में भी कुछ ऐसा ही चल रहा है। तो उस समय भी समाज की दृष्टि से अगर देखें तो अराजकता का युग था, यानी समाज में भी शांति नहीं थी। इस समय सामाजिक जो परिस्थितियाँ थी वो चिंतनीय थी। सामाजिक कुरीतियाँ बढ़ रही थी। सामाजिक कुरीतियाँ कैसे? जैसे बाल विवाह, बहु विवाह, सती प्रथा, छुआछात, स्त्रियों में पर्दे की प्रथा, इस तरह की जो प्रथाएँ थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। यानी समाज को जो कुरीतियाँ थी वो अपने में जकड़े जा रही थी। समाज मुख्य रूप से दो वर्गों में बट गया था। वैसे तो समाज अलग अलग वर्गों में बटा हुआ था जाति के आधार पर, लेकिन यहाँ पर मुख्य वर्ग कौन से हैं? एक तो उच्च वर्ग यानी जो अमीर वर्ग है, और दूसरा कौन सा है? जो गरीब वर्ग है। तो दो वर्गों में वैसे तो जाति के आधार पर तो समाज बटा ही हुआ था, लेकिन यहाँ दो वर्ग मुख्य बन गए थे, एक अमीर और दूसरा गरीब। उसके बाद अगर देखें तो जो समाज के कवि थे वो कवि समाज के सुख दुख से जुड़े हुए नहीं थे, बल्कि वो कवि भी दरबार के बनकर रह गए थे। यानी इन कवियों को, क्योंकि हम देखते हैं कि साहित्य तत्कालीन समाज का आईना होता है, लेकिन इन कवियों ने शायद समाज की तरफ से अपनी आंखें बंद कर ली थी। क्यों? क्योंकि ये कवि अधिकतर दरबारी कवि थे और उन्होंने समाज को सुख देने के लिए, शांति देने के लिए, उनके जीवन में जो परिस्थितियां थी उनको दिखाने के लिए काव्य की रचना नहीं की, बल्कि अपने राजाओं को प्रसन्न करने के लिए रचना की। तो इससे इससे हमें क्या पता चलता है कि उस समय जो समाज के पढ़े लिखे लोग थे या पढ़ा लिखा वर्ग था, उनका भी नैतिक पतन हो चुका था। जो भक्ति भावना थी वो समाप्त हो चुकी थी और भक्ति भावना का स्थान किन किसने ले लिया था? वासनात्मक भावों ने ले लिया था। जहाँ राम और सीता की भक्ति की बातें आती है, वहाँ पर राम और सीता के भक्ति भाव नहीं आ रहे थे, बल्कि वासना के विचार आ रहे, आ रहे थे। तो इस तरह से अगर हम देखें तो समाज की जो दशा है वो अच्छी नहीं थी, ना ही सामाजिक दृष्टि से और ना ही आर्थिक दृष्टि से समाज समृद्ध था।
समाज दिन प्रतिदिन अंधविश्वासों में ही जकड़ा जा रहा था और जो रूढ़ियाँ थी वो रूढ़ियों के कारण और अंधविश्वासों के कारण समाज में कोई विकास की बात या प्रगति की बातें नहीं हो रही थी। इसके बाद है तीसरी जो हम यहाँ परिस्थितियाँ ले रहे हैं वो है धार्मिक परिस्थितियाँ। देखिए, जब समाज अच्छा नहीं है, राजनीति में कुछ खुशहाली नहीं है, तो धर्म धर्म भी तो अपना प्रचार प्रसार करने का प्रयास करेगा, क्योंकि समाज में हमने देखा सामाजिक परिस्थितियों में कि समाज में फूट थी, एकता नहीं थी, अलग-अलग जो भाग थे उसमें अलग-अलग जाति पाति के आधार पर बंट गए थे। तो ऐसे में धर्म भी तो अपनी अपनी जो रूढ़िवादिता है उसे स्थापित करने का प्रयास करेगा और वो हो भी रहा था। धार्मिक क्षेत्र में जो रूढ़िवादिता थी वो और अधिक जकड़ अपनी जड़ें मजबूत कर रही थी। इसके साथ साथ अंधविश्वास बढ़ रहा था, क्योंकि जब समाज में शांति नहीं है तो एक अशांत व्यक्ति कहीं ना कहीं सुख ढूंढने का प्रयास करता है, शांति ढूंढने का प्रयास करता है और ऐसे में अंधविश्वासों में भटक जाता है। यानी अगर कोई व्यक्ति किसी कारण से दुखी है, घर में परिवार में शांति नहीं है, समाज में शांति नहीं है, तो वो कहाँ जाता है? ईश्वर के पास। और ईश्वर के पास जब वो जाता है तो उसे वहाँ सबसे पहले पंडित मिला मिलता है बैठे हुए। मंदिर में ईश्वर बाद में मिलता है, पहले पंडित से मुलाकात होती है और पंडित उसे क्या कहेगा? तुम ये दान करो तो ऐसा होगा, तुम ये दान करो तो तुम्हारे घर में ये हो जाएगा। यानी अंधविश्वास और जिससे टोने टोटके इस तरह के जो विचार थे वो धर्म के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। जो राम और कृष्ण भक्ति काल में मंदिर में बैठे थे, उनको मंदिर से निकालकर दरबार में नायक और नायिका के रूप में स्थापित कर दिया। राम और सीता नायक और अब नायक और नायिका बन गए थे, देव और देवी नहीं थे, अब नायक और नायिका बन गए थे। दरबार में उनका सौंदर्य का वर्णन किया जा रहा था, उनके प्रेम भावों का वर्णन किया जा रहा था। जो राधा और कृष्ण मंदिर में बिठाकर हमने जिनकी पूजा की थी भक्ति काल में, सूरदास ने जिसके वात्सल्य का वर्णन किया था, आज वही कृष्ण यहाँ पर नायक के रूप में स्थापित हो गया था और उसका नक्शिक वर्णन किया जा रहा था। राधा जो किसी समय पूजनीय थी मंदिर में, आज उसका भी नक्शिक शारीरिक सौंदर्य का वर्णन किया जा रहा था, यानी अश्लीलता आ गई थी धर्म के क्षेत्र में भी। और जो प्रमुख धर्म थे जैसे कि हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, जैन धर्म, ये सभी धर्म इनमें विकृतियों के कारण संप्रदायों में विभाजन हो गया था। और जैसे वैष्णव धर्म अनेक शाखाओं में बट गया था, जो कृष्ण भक्ति से जुड़े संप्रदाय थे वो भी अनेक हो गए थे। और यहाँ पर मुख्य तौर पर जो मुख्य बात है कि जो जो संप्रदाय थे वो अपने आप को श्रेष्ठ बता रहे थे। तो ऐसे में जो सामान्य इंसान था, जो आम जनता थी, वो बरगलाई जा रही थी, उसको धोखा दिया जा रहा था धर्म के नाम पर, संप्रदायों के नाम पर उसके साथ छल किया जा रहा था।
तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो धार्मिक परिस्थितियाँ थी वो भी अच्छी नहीं थी। ऐसा नहीं है कि जिन राम को हमने मंदिर में पूजा था, आदर्श माना था, आज भी हम उसे आदर्श नहीं मान रहे थे, बल्कि आज हम उसे नायक और नायिका मानकर उसके शारीरिक सौंदर्य का वर्णन कर रहे थे, उसके प्रेम का वर्णन कर रहे थे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि धार्मिक परिस्थितियाँ अच्छी नहीं थी। साहित्यिक परिस्थितियाँ, देखिए जो साहित्यिक परिस्थितियाँ हैं, क्योंकि साहित्य समाज का दर्पण होता है, तो जब हमने देखा कि समाज में कुछ अच्छा हो ही नहीं रहा तो साहित्य में क्या हो सकता है, तो आइए देखते हैं। देखिए कला और साहित्य केवल और केवल मनोरंजन के साधन बन गए थे, यानी मनोरंजन करने के लिए इनका विकास हो रहा था, कलाओं का और साहित्य का। कलात्मक दृष्टि से अश्लीलता उत्पन्न हो गई थी, जो मूर्तियों का निर्माण किया जा रहा था या कला के क्षेत्र में जो भी निर्माण हो रहा था उसमें अश्लीलता थी। साहित्य में जो भी लिखा जा रहा था वो या तो दरबार के राजाओं को प्रसन्न करने के लिए लिखा जा रहा था या नायक नायिकाओं के जो अश्लील चित्रण था उसके लिए लिखा जा रहा था, और ये सब किस लिए? केवल मनोरंजन के लिए, लोगों के हित के लिए या लोगों को उचित जीवन दर्शन के लिए नहीं लिखा जा रहा था, बल्कि उनके मनोरंजन के लिए। मुख्य तौर पर इस समय में अगर हम देखते हैं तो केवल दरबारी काव्य हमें मिलता है। मुख्य, मुख्यतः मैं ये नहीं कहूँगी कि सारा ही काव्य दरबारी काव्य है, लेकिन मुख्यतः जो काव्य है वो दरबारी काव्य है। यानी ये कवि दरबार में रहकर अपने राजा को प्रसन्न करने के लिए लिख रहे थे, और राजा को जब प्रसन्न कर, करने की बात आती है तो राजा प्रसन्न कैसे होगा? जब उसका मनोरंजन किया जाएगा। तो उस मनोरंजन के लिए साहित्य में अश्लीलता आ गई थी। ज़्यादातर जो रचनाएं हैं वो श्रृंगार प्रधान काव्य की रचना की गई। यहाँ मैंने बत, मैं ये, ये भी बताना चाहती हूँ कि ये जो रचनाएं की गई मुख्य तौर पर मुक्तक काव्य लिखे गए। वैसे तो यहाँ पर और भी रचनाएं जैसे प्रबंध काव्य, खंड काव्य, गीति काव्य लिखे गए, लेकिन मुख्य तौर पर जो रचना की गई वो मुक्तक काव्य के रूप में की गई, ताकि जल्दी जल्दी छोटे छोटे जो कविताएं लिखी जा सके और जिससे कि राजाओं को प्रतिदिन दरबार में सुनाकर प्रशंसा बटोरी जा सके। क्यों? क्योंकि दरबारी कवि थे, कुछ राजाओं को सुनाएंगे, उनको प्रसन्न करेंगे तो बदले में उनको धन की प्राप्ति होगी। इसी लालसा में श्रृंगार रस प्रधान काव्य की रचना करना इन कवियों का मुख्य उद्देश्य रहा। इस काल के जो कवि हैं उन्होंने संस्कृत आचार्यों की नकल की और नकल करके क्या किया, उनके द्वारा बताए गए लक्षणों और उदाहरणों को अपना आधार बनाकर ग्रंथ लिखे। कुछ कवियों ने लक्षण भी दिए और उदाहरणों से उन्हें स्पष्ट भी कर, करने का प्रयास किया, जो रीतिबद्ध कवि हैं। रीति सिद्ध कवियों ने लक्षणों के आधार बनाकर रचनाएं की, उन्होंने उदाहरण नहीं लिए। लेकिन इस काल में रीति मुक्त कवि भी हुए जिन्होंने अपने व्यक्तिगत प्रेम भावों की अभिव्यक्ति की और रीति मुक्त काव्य धारा में अश्लीलता नहीं है, ना के बराबर। ऐसा नहीं कहेंगे अपवाद है, लेकिन ना के बराबर है, क्योंकि उनकी जो प्रेमिकाएं थी वो उनसे व्यक्तिगत रूप से प्रेम करते थे। वो किसी को प्रदर्शित करने के लिए या दिखाने के लिए उन्होंने काव्य की रचना नहीं की, जो रीति मुक्त काव्य है। उन्होंने अपने अपने मन के भावों को अभिव्यक्त किया है, राजाओं को प्रसन्न करने के लिए रचनाएँ नहीं की। तो तीन प्रकार का साहित्य मुख्य रूप से लिखा गया, रीतिबद्ध, रीतिसिद्ध और रीति मुक्त। बद्ध, रीतिबद्ध और रीतिसिद्ध जो काव्य है वो लक्षणों और उदाहरणों पर आधारित है और जो रीति मुक्त काव्य है ये स्वच्छंद काव्य है, व्यक्तिगत प्रेम के भावों की अभिव्यक्ति का काव्य है। मुगल दरबार के जो कवि हैं, कवि थे उनकी मुख्य भाषा फारसी भाषा थी, क्योंकि मुगल अपने साथ फारसी लेकर हिंदुस्तान में आए थे तो ये उस समय दरबारी भाषा मुख्य तौर पर फारसी भाषा थी। लेकिन ब्रजभाषी कवि भी इस समय संघर्ष कर रहे थे अपने अपने भावों को अभिव्यक्त करने में और ब्रज भाषा को अपने काव्य का माध्यम बना रहे थे, जो हिंदी कवि थे। जो मुगल मुगल कवि थे या फारसी भाषा के कवि थे वो फारसी भाषा में ही रचना कर रहे थे, लेकिन जो हिंदी कवि थे वो ब्रज भाषा का प्रयोग कर रहे थे। तो इस समय रस, अलंकार, श्रृंगार ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रभावी रही साहित्य में और साहित्य को अलग अलग संस्कृत संप्रदायों को आधार बनाकर उनकी रचना की गई। जो संस्कृत आचार्यों के द्वारा संप्रदाय बनाए गए थे, जैसे ध्वनि संप्रदाय है, रस संप्रदाय है, अलंकार संप्रदाय है, वक्रोक्ति संप्रदाय है, इस प्रकार से उन संप्रदायों को आधार बनाकर काव्य की रचना की गई। और इस काल का काव्य मुख्य तौर पर अलंकार प्रधान काव्य है, यानी रचनाओं को सुंदर बनाने का प्रयास किया गया। ये जो काव्य है ये भाव प्रधान नहीं है, यहाँ भाव प्रमुख नहीं थे बल्कि कला प्रमुख थी, यानी कला प्रधान काव्य है और कला को सुंदर बनाने के लिए अलंकारों का प्रयोग किया गया है। ये आप ध्यान में रखेंगे कि भाव बाद में है, कला पहले, यानी दिखने में सुंदर होना चाहिए, भाव चाहे उसमें कुछ भी ना हो, लेकिन जो शब्द हैं वो भारी भरकम और सुंदर अलंकारों से भरपूर होने चाहिए, भाव प्रधान नहीं है। तो ये रीतिकाल के साहित्य की परिस्थितियां थी। तो आज हमने यहाँ पर मुख्य परिस्थितियों की बात की जो कि रीतिकाल के अंतर्गत आती है और इन्हीं परिस्थितियों से प्रभावित जो रीतिकालीन साहित्य है उसका हम अध्ययन करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करें और इसके साथ साथ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।